हेलो फ्रेंड्स स्वागत था आपका मेरे चैनल सीजन आर्ट एंड क्राफ्ट ने फ्रेंड्स आज की वीडियो में लड्डू को पाल जी के लिए डिजाइनर ड्रेस बनाऊंगी फेस्टिवल स्पेसल तो उसके लिए मैंने आप पर ये बेस रेडी करके लखा हुआ है देखी इसका डाइमीटर साथ इंच है तो मैंने यहाँ पर ये छोटे साइज का इसलिए बनाया है क्योंकि जो इसके उपर में पैटल लगाऊंगी वो थोड़ा भार निकाल कर लगाऊंगी तो उससी थोड़ा बड़ा बनेगा इस तरह की ड्रेस मैंने पहले भी बनानी बताई हुई है तो वो ड्रेस मैंने अलग में थड़ सी बताई थी और ये मैं कुछ अलग में थड़ सी बनाना बताऊंगी तो देखी मैंने आपर कुछ इस तरह की पैटल बना कर रखी हुई है ये पैटल भी मैं आपको इसी देखना बिना स्किप्ट की हुए तो देखें इसके उपर मैंने इस्टोन चैन और ये इस्टोन बटन वाइट कलर के बिग साइज के लगा लिये है तो देखें इन पैटल को मैं इस बेज के उपर इस तरह से होट गुलू के हल्प से पेस्ट करूंगी आप चाहे तो सिलाई म इन पैटल्स की और देखें एक दूसरी के उपर इस तरह से थोड़ी हल्के सी रखते हुए हम ये पैटल पेस्ट करेंगे तो friends अगर आप चैनल पर पहली बार आया है तो please चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर क्लिक करके ओल पर क्लिक कर लें जिससे आपको मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोट्फिकेशन मिलती रहे फ्रेंड्स वीडियो को like और share भी क्या करें तो देखे इस तरह से मैं याप पर ये paste कर लेती हूं तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आगे क्या करना है तो देखे फ्रेंड्स इस तरह से मैंने यापर first row complete कर लिए और second row में जो लगाऊंगी देखे जो यहाँ पर ये एक part इसका एक side सी open रहती है वहाँ पर में center में लगाऊंगी इस तरह से तो इस तरह से हम लगाते हूए ने second row भी complete कर लेंगे और third row लगाऊंगी मैं सिलाई machine की help से सिलाई करके क्योंकि अगर हमने hot glue की help से ये paste करके लगाई third row भी तो जब हम नेफा बनाएंगे सिलाई करके तो नेफा बनाने में थोड़ी problem होगी तो इसलिए मैं यहाँ पर third row सिलाई करके लगाऊंगी तो देखें इस तरह से हम third row को यह जो यहाँ पर थोड़ा open है इससे एक side रखेंगे क्योंकि नहीं तो अगर यह बंद हो गया तो लड़ू गोपल जी को पहना नहीं पाएंगे तो इस तरह से हमें इससे छोड़ते हुए यहाँ पर paste कर लेनी है तो री सिलाई machine के help से इसकी धाई इंच इसकी चोड़ाई है और करीब 7-8 इंच इसकी लंबाई है तो इसकी अलपसे में नेफा बनाऊंगी और final look में इसका आपको बाद में दिखाऊंगी तो देखें friends यह मैंने base तो ready कर लिया है अब मैं आपको जो मैंने उसके उपर पैटल लगाई है वो बनाना बताऊंगी तो देखें यह इस तरह की मैंने आपर मलाई डोरी लिया है पिंक कलर की तो आप तो मैं आपर पिंक कलर की ड्रेस बना रहे हूं तो मैंने आपर पिंक कलर की मलाई डोरी लिया है तो पैटल बनाने में हम इसका यूज़ करेंगे औ और यह मैंने पर एक स्कैर्पीच लिया है नेट का तो देखें यह मैंने 4 by 4 का स्कैर्पीस मैं लिया है और आप चाहे तो फॉर बायव डायव व्या prose बड़ साइज की पैटल बनेगी और साड़े तीन इन्च आगर स्कैर्पीस लेंगे तो थोड़े छोटे साइज की पैटल्स बनेगी तो आप 3.5 इंच से छोटा ना ले और 4 इंच से बढ़ा ना ले तो देखें यह मैंने आपर एक मलाई डोरी का पीस कट कर लिया है यह हमें इस साइज का कट करना है जो इस तरह से हम स्क्वार पीस को फोल्ड करें और इसके से सेंटर में रखें हम इस तरह से स्क्वार पीस को फोल्ड कर लेंगे और निडल की हैल्प से हम इसमें सिलाई करेंगे देखें इस तरह से कि तो देख़े इस तरह से हमें सिलाई करते हुए जो इस स्क्वैयर पी स्काव लास्ट वाला कोर्णर है वहां तक ले जाना है और फिर हम इसको खीचते ज़ुकर से ठोड़ा हमें रहे कर देखे इस तरह से किर बाद हमें इसमें लास्ट में नोट लगाकर थ्रेड कर देना है तो इस तरह के हमें काफी सारे पेटल्स रेड़ी कर लेने हैं कि सुमें इनके ऊपर बारीख वाली श्टोन चेन और इस टॉन बटन भी लगा घाओंग इस तरम होसे लेख़िए मैने आप बारीख वाली श्टोन चेन तो देखे, friends मैंने आपको petals भी बनाना बता दिये हैं मैंने और हमारा बेस भी ready हो गया है अब मैं आप पर इसके matching की पगड़ी बनाओंगी तो देखे, अब हम यहाँ पर पगड़ी बनाएंगे पगड़ी बनाने के लिए मैंने आपर जो मैंने petals बनाए थी उसमें से कुछ पैटल्स बच गई थी तो इनको इस तरह से मैं याप पेस्ट करूँगी आप चाहे तो इसमोल साइज की भी बना सकते हैं तो मेरे पास ये बची हुई थी तो मैंने इनी का यूज कर लिया देखें इस तरह से पेस्ट करने के बाद उपर की साइड मैंने स्टोन चैन लगाई है और कुछ स्टोन बटन लगाई है तो देखें इस तरह से हम एक डिजाइन रेडि कर लेंगे और ये मैंने यापर करीब 1.5 इंच की एक स्टिप लिए है तो देखे इसको हम इस तरह से यह round round घुमाएंगे तो यह इस तरह से गुमाने से एक डोरी बन जाएगी इसका यूज भी हम पगड़ी को डेकोरेट करने में करेंगे तो देखे इस तरह से यहाँ पर मेरी थोड़ी पतली बन गई थी आप चाहे तो यह थोड़ी चोड़ी स्ट्रिप लेकर यह थोड़ी मोटी भी बना सकते हैं तो देखे इस तरह से हम इसको आपस में लपेट देंगे बीच में से फोल्ड करके और हम इसको पगड़ी पर लगाएंगे और देखे यह पगड़ी का बेस को हम कवर करने के लिए यह मैंने यापर करीब धाई इंच की एक इस्ट्रिप ली है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और पगड़ी के base को इससे cover करेंगे तो देखें मैंने यहापर पगड़ी का base पहले से बना कर रखा हुआ है पगड़ी के base की मैंने काफी सारी वीडियो भी डाली हुई है और अगर आप message करके बोलेंगे अगर आप comment करेंगे तो मैं एक पगड़ी की अलग से वीडियो बना दूँगी तो देखें इस तरह से मैं यहापर इसको base को cover कर लूँगी और cover करने के बाद मैं इसके उपर cover करने के बाद मैं इसको decorate करूँगी तो आप वो देख लेना कि किस तरह से decorate करूँगी मैं तो देखें जो हमने यह डोरी बनाई थी इसको मैं इस तरह से आगे की साइड paste करूँगी तो देखें यह मेरी थोड़ी यहाँ पर बारीक बन गई थी तो इस तरह की यह डोरी में आप stone chain भी लगा कर इसे थोड़ा decorate कर सकते हैं तो यह बारीक बन गई तो इस तरह से तो इसलिए मैं इसे decorate नहीं कर पाई तो अगर आप थोड़ी मोटे साइज की बनाएंगे तो आप उसमें stone chain की help से उसे decorate कर सकते हैं कुवचबीक कुपबीक प्रप्राइब दो झाल झाल तो देखे फ्रेंड्स इस तरह से हमारी पगड़ी कम्पलीट हो गई है यह देखे जो मैंने इसमें साइड में लटकन लगाई है यह भी मैंने खुद से बना कर लगाई है और जो इसमें मैंने कलगी लगाई है वो भी मैंने खुद से बना कर लगाई है यह मैंने आपको चैनल पर भी बनानी बताई है तो आप वीडियो चेक कर सकते हैं तो देखे फ्रेंड्स मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ ड्रेस का कैसा है यह देखे यह कुछ ड्रेस हमारी ऐसी बनी है देखे बिल्कुल मैचिंग की पकड़ी बनी है और फ्रेंड्स यह बनने के बाद ड्रेस का डाइमीटर नो इंच हो गया था तो आप इसे तीन चार और पाच नंबर के लड़ो गोपाल जी को पहना सकते हैं के लिए वीडियो थोड़ी भी अलफुल रही है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में राद्यादे फ्रेंड झाल झाल